मेरे प्यारे देश्वांचियों जब बात ड्रक्स और युवापीडी की हो रही है तो मैं आपको मद्य प्रदेश के एक इंस्पाइरिंग जर्नी के बारे में भी बताना चाहता हूँ यह इंस्पाइरिंग जर्नी है मिनी ब्राजिल की आप सोच रहे होंगे कि मद्य प्रदेश में मिनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तो ट्विष्ट है MP के शडल में एक गाउं है विचारपूर विचारपूर को मिनी ब्राजिल कहा जाता है मिनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि य बड़ बन गया है जब कुछ हपते पहले मैं शर्डोल गया था तो मेरी मुलाकात वहां ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश्वाज़ों को और खास कर युवा साथियों को जुरूर जानना चाहिए साथियों विचारपुर गाउं के मिनी ब्रजील बनने की आत्रा दो धाई दसक पहले शुरू हुई थी उस दोरान विचारपुर गाउं अवैज सराप के लिए बद्लाम था नशे की गिर्प्त में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रैस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रैस जी के पास संसाधन ज्याता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी लगन से युवाओं को फुटबॉल सिखाना शुरू किया कुछ साल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाओं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबॉल क्रांती नाम से एक प्रोग्रेम भी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहट इवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है ये प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के 40 से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं ये फुटबल करांती अब दीरे धीरे पूरे शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में 1200 से ज़्यादा फुटबल क्लब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबॉल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनी दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नर्शे के लिए बनाम था वो अब देश की फुटबॉल नर्शरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहां राह हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरूरत है तो उन्हें तलाशने की और तराशने की इसके बाद यही युवा देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं